नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंटरेस्टिंग क्रिकेट एपिसोड के सीरीज में। लेकिन भाई आगे बढ़ने से पहले आप सभी को जो है बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने जो है कल की हमारी जो न्यूज थी एपिसोड उसके अंदर बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स दिया, लाइक किया, कमेंट किया। तो आज भी जो है आप सभी के लिए बहुत सारी न्यूज निकाल के लेके आया हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अभी वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, क्रिकेट के फैन हो तो सब्सक्राइब भी करके रख लीजिए। और सबसे बड़ी बात, अगर आपने अभी तक मेरे को Instagram पे फॉलो नहीं किया है, मैंने अपना लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, जाके जो है जल्दी से Instagram पे मुझे फॉलो कर लीजिए। शुरुआत करते हैं भाई इंडिया वर्सेस सीरीज बांग्लादेश की। तो भाई यहाँ पे जो है बांग्लादेश ने अपना टी ट्वेंटी का स्क्वाड जारी कर दिया है भारत के सामने टी ट्वेंटी सीरीज में। इसमें जो है कप्तानी करेंगे साकिब अल हसन और वहीं जो इनके बड़े खिलाड़ी तमीम इकबाल की जो है वापसी हुई है टी ट्वेंटी स्क्वाड में। दोस्तों इसको लेके जो है एक और बड़ी खबर आ रही है, लेकिन इस बार ये खबर आ रही है भारत के हवाले से, जहां पर दोस्तों एक जो है रिपोर्ट सामने आई है कि मोस्ट लाइकली जो है संजू सैमसन को जो है सेकेंड विकेट कीपर देखा जा रहा है और Shivam Dube को जो है हार्दिक पांड्या के बदले में इस सीरीज में मौका मिल सकता है। तो भाई रिपोर्ट के हवाले से माने तो संजू सैमसन और जो अपने Shivam Dube है दोनों को जो है इस सीरीज में मौका मिल सकता है बांग्लादेश के सामने टी ट्वेंटी में। तो ये जो है इन प्लेयर के लिए काफी अच्छी बात होगी अगर इनको मौका मिलता है तो। दोस्तों अभी जो है बहुत ही बड़ी खबर आ रही है भाई पाकिस्तान के फॉर्मर कैप्टन सरफराज अहमद को लेके। भाई यहाँ पे जो है आज ऑफिशियली पाकिस्तान की टीम ने जो है सरफराज अहमद को तीनों फॉर्मेट की कप्तानी से निकाल दिया है। तो उनके बदले में जो है टेस्ट की कप्तानी करेंगे अजहर अली और जो टी ट्वेंटी है उसकी कप्तानी करेंगे बाबर आजम। और दोस्तों वनडे का जो कप्तान है अभी फिक्स नहीं है, लेकिन जो मेरे पास रिपोर्ट आई है वो रिपोर्ट ये है कि मोस्ट लाइकली जो है पाकिस्तान के अगले वनडे के कप्तान बन सकते हैं, उसका नाम है मोहम्मद हफीज। तो भाई अब बात करते हैं कि अगले साल जो कि होने वाला है एशिया कप, उसके अंदर जो है विराट कोहली वर्सेस बनाम मुकाबला होगा बाबर आजम। दोस्तों जो अपना होने वाला है अगले साल का एशिया कप वो होने वाला है टी ट्वेंटी के फॉर्मेट में, देखने में काफी मजा आएगा, बाबर आजम वर्सेस विराट कोहली। दोस्तों अब बात करते हैं रोड सेफ्टी टूर्नामेंट की, जो कि मैंने आपको बताया था कि फरवरी में जो है अगले साल सचिन, ब्रायन लारा, ब्रेटली, दिलशान ये सब जो है बड़े बड़े दिग्गज खिलाड़ी खेलेंगे रोड सेफ्टी टूर्नामेंट। दोस्तों इसको लेकर जो है कुल पांच टीम कंफर्म है। उन जो है पांच टीम का नाम है India legend, Australia legend, Sri Lanka legend, West Indies legend और at the end South Africa legend. मतलब कि ये पांच टीम जो है कंफर्म हो गई है रोड सेफ्टी टूर्नामेंट में।
दोस्तों अभी जो है खबर आ रही है बी पी एल से, मतलब कि बांग्लादेश प्रीमियर लीग से। यहाँ पर दोस्तों उनके बोर्ड ने जो है ऑफिशियली कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन रखे हैं बांग्लादेश प्रीमियर लीग में, मतलब कि इस रूल के तहत ही बी पी एल खेला जाएगा। फर्स्ट रूल ये है कि हर टीम के अंदर जो है एक खिलाड़ी ऐसा होना चाहिए जो कि एक सौ चालीस की रफ्तार से गेंदबाजी करे। भाई अगर मेरे को ध्यान में आए तो जो पूरी टीम है बांग्लादेश, उसके अंदर जो है एक तस्कीन अहमद और एक है रूबल हुसैन, ये दो खिलाड़ी मुझको ध्यान में आते हैं। और तीसरे कभी कभी आते हैं वो है मुस्तफिजुर रहमान, जो कि दोस्तों एक सौ चालीस प्लस गेंदबाजी करते हैं। लेकिन भाई उनके बोर्ड ने कह दिया है कि ये साल के बी पी एल में जो है आपको हर एक टीम में एक खिलाड़ी चाहिए जो कि एक सौ चालीस के प्लस गेंदबाजी करे। सेकेंड नियम ये है कि भाई इनके टीम ने ये लगाया है कि हर एक टीम के अंदर जो है मतलब कि जो उनकी होएगी प्लेइंग इलेवन, उसके अंदर जो है एक लेग स्पिनर कंपलसरी है। तो भाई यहाँ पे जो है दो नियम कंफर्म है। फर्स्ट नियम एक सौ चालीस प्लस गेंदबाज होना चाहिए एक टीम के अंदर, और सेकंड उस टीम के अंदर एक लेग स्पिनर भी होना चाहिए। दोस्तों बहुत लोग मुझसे जो है पूछ रहे थे कि भाई हम जो है विजय हजारे ट्रॉफी को लाइव कैसे देखें, लेकिन भाई जो लीग मैचेस थे वो तो लाइव टेलीकास्ट नहीं होते। लेकिन अच्छी खबर है कि अभी जो है स्टार्ट होने वाला है क्वार्टर फाइनल, तो भाई इसके अंदर जो है ये मैचेस लाइव टेलीकास्ट होंगे। लेकिन जान लीजिए क्वार्टर फाइनल वन और क्वार्टर फाइनल फोर, मतलब कि ये दो मुकाबले सिर्फ लाइव टेलीकास्ट होने वाले हैं स्टार नेटवर्क के ऊपर। मतलब कि आप जो है Star Sports one, Star Sports two, Star Sports three, four आप जो है देखते रहिए, किसी के ऊपर जो है ये लाइव चल जाएगा। मतलब कि अपना जो है क्वार्टर फाइनल वन और क्वार्टर फाइनल फोर, जो भाई वन क्वार्टर फाइनल है वो होने वाला है भाई कर्नाटका वर्सेस पुडुचेरी, और जो फोर्थ है वो होने वाला है मुंबई वर्सेस छत्तीसगढ़। दोस्तों अभी जो है बहुत ही बड़ी खबर आ रही है I P L और आरसीबी से। भाई आरसीबी जो है बन चुकी है पहली ऐसी टीम पूरे आईपीएल के इतिहास में जिसने जो है अपने टीम के अंदर एक वुमेन स्टाफ को रखा है जिसका नाम है नवनीता गौतम। भाई ये जो है पहली वुमेन स्टाफ है जो कि किसी भी आईपीएल फ्रेंचाइज के साथ में जुड़ी है, उसका नाम है आरसीबी। दोस्तों यहाँ पे जो है नवनीता गौतम का काम है वो है फिजियोथेरेपिस्ट मसाज, मतलब कि जब खिलाड़ी आते हैं खेल के तब उनकी जो है मसाज करना, उनको जो है रिकवर करना, ये जो है सारा काम ये रहेगा नवनीता गौतम का। तो ये जो है इतिहास हो चुका है कि फर्स्ट वुमेन्स बन चुकी है आईपीएल में। और सो अभी जो है आने वाले टाइम में आरसीबी को देख के जो है और भी टीम अपने वुमेन स्टाफ को रखने वाली है, ये बात भी कंफर्म है। अब खबर आ रही है भाई श्रीलंका वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के टी ट्वेंटी सीरीज से, जो कि भाई सत्ताईस अक्टूबर से स्टार्ट हो जाएगी। उसके अंदर जो है श्रीलंका ने अपना टी ट्वेंटी का स्क्वाड जारी कर दिया है, जहां पे दोस्तों लसित मलिंगा वापसी है और वो जो है दोबारा से कप्तान बन चुके हैं। आप जो है सारा स्क्वाड अपने स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। भाई अभी जो है बहुत ही अच्छी खबर आ रही है भाई लेजेंड प्लेयर राहुल द्रविड़ को लेके। भाई राहुल द्रविड़ जो है हमेशा से इंडिया ए को ट्रेनिंग देते हैं। जितने भी जो है इंडिया के युवा प्लेयर उनको जो है राहुल द्रविड़ ट्रेनिंग करते हैं। लेकिन अभी जो है खबर आ रही है राहुल द्रविड़ जो है बेंगलोर के एन सी ए स्टेडियम में जो है कुल सोलह देश के जो है प्लेयर को ट्रेनिंग करेंगे, जिसके अंदर जो है गर्ल्स और बॉयज दोनों जो है शामिल रहेंगे। यहाँ पर दोस्तों जो है जिन जिन देश में जो है क्रिकेट उतना अच्छा सिखाया नहीं जाता है, राहुल द्रविड़ जो है उन सारे प्लेयर को एन सी ए में अक्टूबर एक से लेके तीस अक्टूबर तक, मतलब कि एक महीना जो है ट्रेनिंग करेंगे, जिसके अंदर नाइजीरिया, नामीबिया और दोस्तों जो है और भी और भी जो है कंट्री आते हैं जो कि क्रिकेट खेलते हैं लेकिन उतना अच्छा नहीं खेलते हैं, वो जो है राहुल द्रविड़ के अंदर में ट्रेनिंग करेंगे। भाई अभी जो है खबर आ रही है यूरोपियन क्रिकेट लीग को लेके। आपने जो है ये साल देखा कि भाई किस तरीके से जो है यूरोपियन क्रिकेट लीग फेमस हुआ, उसका जो फॉर्मेट है वो रहता है टी टेन फॉर्मेट, जहां पर दोस्तों शेन वॉर्न ने जो काफी ज्यादा उनको तारीफ भी की थी कि भाई यूरोपियन क्रिकेट लीग काफी अच्छा है। तो भाई अगले साल जो है यूरोपियन क्रिकेट लीग की जो डेट है वो कंफर्म हो चुकी है, वो है इकतीस मई से लेकर सात जून दो हजार बीस को जो है यूरोपियन क्रिकेट लीग खेला जाएगा। दोस्तों एट the end जो है खबर आ रही है भाई न्यूजीलैंड वर्सेस इंग्लैंड के टी ट्वेंटी सीरीज से, जहां पे दोस्तों इंग्लैंड की टीम ने जो है न्यूजीलैंड के ही जो है एक थे प्लेयर जीतन पटेल, आप तो भाई इनको जानते होंगे कितना जो है क्रिकेट खेला है न्यूजीलैंड में जीतन पटेल ने। तो भाई ऐसे में जो है क्या हुआ है कि जो इंग्लैंड की टीम है उसने जो है जीतन पटेल को इस टी ट्वेंटी पांच मैच की सीरीज के लिए अपना ऑफ स्पिनर कोच रख दिया है। मतलब कि भाई यहाँ पे जो है जीतन पटेल इंग्लैंड की टीम के स्पिन बॉलिंग कोच बन चुके हैं पांच मैच की टी ट्वेंटी सीरीज के लिए, जो कि जाएगी इंग्लैंड न्यूजीलैंड में। तो दोस्तों ये थी आज के दिन की सारी न्यूज, मैंने आप सभी तक पहुंचा दी। यार आप सभी जो है वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, अगर इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हो जल्दी जो है फॉलो भी करके रख लीजिए। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और क्रिकेट खेलते रहिए।